वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर which is the part of study for civil services. दोस्तों, अभी लेटेस्ट के कुछ स्पोर्ट्स इवेंट्स हैं जिनको आज हम देखने वाले हैं। नवंबर 2023 के स्पोर्ट्स को हम पढ़ेंगे, करंट अफेयर का ये पार्ट रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आपकी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। आपके आगामी जो भी परीक्षाएँ हैं उन सब में स्पोर्ट्स का जो करंट अफेयर वो तो पूछा ही जाता है। कोई भी इवेंट होता है, कोई भी अवार्ड मिलता है, तो ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। तो सबसे पहले दिया गया अंडर 19 सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप 2023 वाली अभी आयोजित की गई है। 21 से 30 सितंबर 2023 तक ये संपन्न हुई। कहाँ पर? काठमांडू, नेपाल में इसका आयोजन हुआ। विजेता देश रहा भारत, तीसरा और 3-0 से विजेता हुआ। उपविजेता देश रहा पाकिस्तान। तो हमने जो है विजेता कंट्री क्या हो जाएगी? पाकिस्तान, पाकिस्तान नहीं, उपविजेता हो जाएगी, विजेता भारत है और उपविजेता पाकिस्तान हो जाएंगे। ठीक है, क्योंकि इंडिया विनर रही है इसलिए हो सकता है पूछ लें एग्जाम में, याद रखना है। इसके बाद अगला दिया गया है China tennis open 2023। China tennis open 2023 ये 28 सितंबर से 4 अक्टूबर 2023 तक हुआ है। कहाँ पर इसका आयोजन हुआ? इसका आयोजन हुआ चीन के बीजिंग शहर में। इसमें विजेता कंट्री पुरुष एकल में विजेता कौन रहे? जैनिक सिनर। जैनिक सिनर जो कि इटली के खिलाड़ी है, ये विजेता रहे, ये विनर रहे, ये पुरुष एकल के हैं। और उपविजेता इसमें रहे डैनियल मेदवेदेव, ये रूस के हैं। महिला एकल में विजेता रही इगा स्वियाटेक, ये पोलैंड की हैं। और उपविजेता रहे ल्यूडमिला समसोनोवा, ये रूस के हैं। तो रशिया यहाँ पर उपविजेता दोनों में ही रहा, महिला और पुरुष दोनों एकल में। और विजेता कंट्री रही इटली और यहाँ पर पोलैंड। इटली के रहे जैनिक सिनर और पोलैंड के इगा स्वियाटेक। ठीक है, इनका नाम याद रखें। इसके बाद अगला दिया गया 60वां ईरानी कप आयोजित हुआ, क्रिकेट के लिए है। अब कभी-कभी ना किसी किसी जैसे एम पी पी एस सी है या फिर कोई स्टेट पी सी एस में ना सीधे तौर पर पूछ लिया जाता है कि ईरानी कप का संबंध किस खेल से है, क्रिकेट से, फुटबॉल से, टेनिस से या फिर खो खो से। तो क्रिकेट याद रखना है, ईरानी कप क्रिकेट का कप है और 60वें नंबर का आयोजन हुआ है। 1 से 5 अक्टूबर में इसको आयोजित किया गया था। कहाँ पर? Saurashtra cricket association stadium, Rajkot, Gujarat में। यह क्रिकेट प्रतियोगिता रणजी ट्रॉफी विजेता और शेष भारत की टीम के मध्य खेली जाती है। तो ये एक यहाँ से एक इंपॉर्टेंट फैक्ट निकल कर आता है, तो इसको याद रखें कि ये जो प्रतियोगिता है रणजी ट्रॉफी विजेता जो रहेगा और शेष भारत की टीम इसमें खेलेंगी। विजेता इसमें कौन रहा? शेष भारत, 175 रनों से विजेता हुए। कप्तान इसके थे हनुमा विहारी और प्लेयर ऑफ द मैच रहे सौरभ कुमार, शेष भारत। ठीक है, इसके बाद अगला है, एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप में सर्वाधिक शतक किसने लगाए? तो भारत के कप्तान है रोहित शर्मा। 11 अक्टूबर 2023 को अफगानिस्तान के विरुद्ध इन्होंने सातवां शतक बनाया और एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप में सबसे ज़्यादा शतक बनाने का रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया, जो कि छः था, अब इन्होंने सेवेंथ नंबर मतलब सातवां शतक इन्होंने बना लिया। तो ये रिकॉर्ड किसके नाम हो गया? रोहित शर्मा के नाम हो गया। इसके अलावा रोहित शर्मा अंतर्राष्ट्रीय मैचों में के जो तीन प्रारूप होते हैं, इनमें सबसे ज़्यादा सिक्सर यानी कि छक्के लगाने वाले पहले बल्लेबाज भी बन गए हैं। और कितने लगाए हैं? पाँच सौ चौवन छक्के लगा चुके हैं। रोहित शर्मा ने क्रिस गेल के कुल पाँच सौ तिरपन छक्कों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। ठीक है, तो अब यहाँ पर रोहित शर्मा इन दोनों ही श्रेणियों में नंबर एक पर हैं। इसके बाद अगला तथ्य दिया गया है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का गेंदबाजी में नया नियम लागू हुआ, स्टॉप क्लॉक। ये क्या है, आइए जानते हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने 21 नवंबर सन 2023 में मेंस क्रिकेट की सीमित ओवर मैच के लिए नया नियम स्टॉप क्लॉक लागू किया है। नए नियम के अनुसार पुरुषों के वनडे और टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैचों में अगर गेंदबाज अगला ओवर फेंकने के लिए 60 सेकंड से ज़्यादा समय लेता है तो पारी में तीसरी बार ऐसा करने पर गेंदबाजी करने वाली टीम पर पाँच रन की पेनाल्टी लगाई जाएगी। तो ये है स्टॉप क्लॉक नियम, इसको याद रखें। इस नियम का ट्रायल दिसंबर 2023 से अप्रैल 2024 तक किया जाएगा, तो पहले ट्रायल भी होगा। इसके बाद चलिए अगला तथ्य देखते हैं। अगला तथ्य है, मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किया है। तो आपसे सिंपली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अभी हाल ही में सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण कहाँ पर हुआ? तो वानखेड़े स्टेडियम में हुआ। भारत बनाम श्रीलंका विश्व कप 2023 मैच के पहले वानखेड़े स्टेडियम के अंदर सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का उद्घाटन किया गया। कब किया? एक नवंबर सन 2023 को। इसके बाद अगला तथ्य है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, ये भी क्रिकेट की है, 2023 इसका आयोजन भी हुआ। कहाँ पर हुआ? 6 नवंबर को। फाइनल मैच में पंजाब ने बड़ौदा को 20 रन से हराकर यह ट्रॉफी अपने नाम कर ली। तो इस ट्रॉफी को जीता किसने है? पंजाब ने जीता है, बड़ौदा को हराकर 20 रन से विजयी हुए। अगला तथ्य है राष्ट्रीय स्क्वाश चैंपियनशिप 2023 इसका आयोजन हुआ। स्क्वाश खिलाड़ी हैं अनाहत सिंह, इन्होंने 23 नवंबर सन 2023 को राष्ट्रीय स्क्वाश चैंपियनशिप का महिला एकल का खिताब जीता है और इसके साथ ही वह यह उपलब्धि प्राप्त करने वाली दूसरी सबसे युवा खिलाड़ी भी बन गई हैं। कौन? अनाहत सिंह। इससे पहले सबसे कम उम्र की विजेता का रिकॉर्ड था जोशना चिनप्पा के नाम पे। इन्होंने सन 2000 में 14 साल की उम्र में अपना पहला खिताब जीता था। अब अनाहत सिंह का नाम याद रखें, स्क्वाश खिलाड़ी हैं। ठीक है, अगला तथ्य दिया गया भारतीय महिला football team AFC qualifier tournament में हारी। तो अभी ये 29 अक्टूबर 2023 को क्वालिफायर टूर्नामेंट का आयोजन हुआ था। इसके दूसरे दौर के ग्रुप सी मैच में भारत की महिला फुटबॉल टीम वियतनाम से एक तीन से हार गई है और इसके बाद पेरिस ओलंपिक से बाहर भी हो गई है। इसके बाद अगला तथ्य दिया गया भारतीय स्क्वाइड डाइवर द्वारा 21,500 फीट से स्काई इसका स्काई डाइविंग जो होती है ये करने वाली पहली महिला बनी है। तो इसको सीधे से यहाँ पर देख लें, अंग्रेजी में स्काई ड्राइवर हैं और ये पहली महिला बन गई, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। 21,500 फीट से इन्होंने स्काई डाइव की है। अब भारतीय स्काई डाइवर जो है शीतल महाजन, इन्होंने दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट के सामने 21,500 फीट की ऊंचाई से स्काई डाइव करने वाली ये पहली महिला स्काई डाइवर बन गई हैं। तो इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका नाम याद रखें शीतल महाजन। कहाँ से इन्होंने छलांग लगाई? चोटी माउंट एवरेस्ट से 21,500 फीट की ऊंचाई से। शीतल महाजन 17,444 फीट की ऊंचाई पर काला पत्थर चोटी पर उतरी थी। शीतल महाजन ने 2001 में चौथे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्मश्री पुरस्कार भी प्राप्त किया था, तो इनको पद्मश्री से भी नवाजा जा चुका है। इसके बाद अगला तथ्य दिया गया है, फीफा फुटबॉल विश्व कप 2034 की मेजबानी कौन करेगा? तो सऊदी अरब को 2034 के लिए 34 के लिए फीफा कप की मेजबानी सौंप दी गई है। फीफा द्वारा यह निर्णय ऑस्ट्रेलिया के द्वारा विश्व कप 2034 मेजबानी की प्रक्रिया से हटने के बाद लिया गया। तो ऑस्ट्रेलिया हट गया तो अब ये मेजबानी दे दी सऊदी अरब को। अगला तथ्य है B N P Paribas Nordic Open tennis tournament हुआ है 2023 का। ये ग्यारह से ये 14 से 22 अक्टूबर 2023 तक हुआ और कहाँ पर? स्टॉकहोम स्वीडन में इसका आयोजन हुआ। पुरुष एकल युगल जो है, पुरुष युगल के विजेता रहे आंद्रे गोलुबेव कजाकिस्तान के हैं जो कि, और डेनिस मोलचानोव ये यूक्रेन के हैं। वो विजेता रहे युकी भांबरी, चूँकि भारत की है इसलिए इनका नाम याद रखना है, वो विजेता रही युकी भांबरी और जूलियन क्रेस के साथ ही खेल रहे थे, ग्रेट ब्रिटेन के थे जो कि। ठीक है, तो यहाँ पर हमने कुछ अवार्ड्स देख लिए, कुछ पुरस्कार देख लिए, टूर्नामेंट्स देख लिए क्रिकेट के, कुछ स्पोर्ट्स इवेंट्स हैं जो हमने कंप्लीट कर लिए, कुछ और बाकी हैं जिनको अगले वीडियो में देख लेंगे। तब तक के लिए आप सभी चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक भी कर लेना। इसके अलावा Study For Civil Services के किसी भी पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर तीन तीन नंबर दिए गए हैं स्क्रीन पर, इनमें से किसी पर भी आप कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आर ओ आर ओ का 2023 का Study For Civil Services का पेड बैच स्टार्ट हो चुका है स्टडी मटेरियल का। इसके अलावा टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो चुकी है हमारी ऑनलाइन मोड में, और ऑफलाइन मोड का हमारा टेस्ट जो है फर्स्ट टेस्ट 6 जनवरी को हो रहा है। 11 सेंटर डिसाइड किए गए हैं पूरे यूपी में, तो अगर आप ऑनलाइन टेस्ट सीरीज लगाना चाहते हैं तो वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप यूपी के हैं तो आप ऑफलाइन टेस्ट सीरीज जरूर प्रेफर कीजिए। ऑफलाइन टेस्ट सीरीज का बेनिफिट आपको बहुत ज़्यादा होने वाला है क्योंकि बिल्कुल एग्जाम की तरह इसको कंडक्ट करवाने वाले हैं, तो इसको आप लगा सकते हैं। इसके रजिस्ट्रेशन के लिए आप इन्हीं नंबर्स पर कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आज की वीडियो, वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video, thank you so much.